जय हिंद प्यारे बच्चों, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का rojgar with gyan में स्वागत करता हूं। जैसा कि हमारी तच, तक्षय बैच चल रहा है और इस बैच में हम लोग पढ़ रहे हैं पुलिस के लिए, और ये जो भी हम syllabus कवर कर रहे हैं पुलिस के साथ साथ आप अगर जैसे एग्ज़ाम दे कोई अभी रेलवे का या किसी भी वनडे एग्ज़ाम को, उसमें ये सभी syllabus सफिशिएंट होगा, चाहे वो मैथ का हो, रीजनिंग का हो या जीएस का हो, ज्योग्राफी हो, पॉलिटी हो, जो आपकी साइंस की भी क्लास आने वाली है साइंस का हो, ये सभी जो सब्जेक्ट होंगे वो सफिशिएंट हैं आपके वनडे एग्जाम के लिए। तो आज जो हमारी क्लास है ये दूसरी क्लास है ज्योग्राफी की, और ज्योग्राफी में आज हम स्टार्ट करने वाले हैं ब्रह्मांड। ब्रह्मांड या हम बोल सकते हैं सौर ब्रह्मांड, और ब्रह्मांड के साथ साथ हम पढ़ेंगे सौरमंडल को, ठीक है, यूनिवर्स को आज हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। बढ़ते हैं क्लास की ओर, ठीक है। तो ब्रह्मांड की जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं कि ब्रह्मांड है क्या, ब्रह्मांड क्या है, ब्रह्मांड क्या है। तो ब्रह्मांड के बारे में अगर हम देखें, ब्रह्मांड, ब्रह्मांड क्या है, तो जो भी हमें दिखता है वो ब्रह्मांड का एक हिस्सा होता है। जैसे मुझे जो आकाश में कुछ भी दिखाई दे रहा, कोई पिंड है, कोई तत्व है, कोई भी ऐसी चीज, कोई गैस, जो भी हमें हमारे इस जगत में जो भी दिख रहा है और या नहीं दिख रहा है, वो सभी ब्रह्मांड का हिस्सा है। चाहे कोई पिंड हो, कोई पिंड हो, पिंड हो या तारा या कोई गैस, जो भी है वो सभी क्या है, ब्रह्मांड का एक हिस्सा है। क्या है, ब्रह्मांड का हिस्सा है। अब ब्रह्मांड के विस्तार की बात करें तो ब्रह्मांड का विस्तार अनंत तक माना जाता है। कहाँ तक है? अनंत तक है। ब्रह्मांड का विस्तार अनंत तक है, ठीक है। तो ब्रह्मांड के लिए कई संकल्पनाएं आई हैं कि ब्रह्मांड क्या, कैसे निर्मित हुआ, ब्रह्मांड के लिए बहुत सारी थ्योरी बनी, ठीक है। तो सबसे पहले टॉलमी ने एक सिद्धांत दिया था जियोसेंट्रिक। जियोसेंट्रिक। अब जियोसेंट्रिक की जैसे ही बात की तो जियो का मतलब मैंने पहले क्लास में ही आपको बता दिया था पृथ्वी, और सेंट्रिक का मतलब होता है, सेंट्रिक का मतलब होता है सेंट्रिक का मतलब होता है पिंड या कोई भी गैस या फिर कोई तारा। क्या लिखा था मैंने? तारा, ठीक है, तारा। और जियोसेंट्रिक, सेंट्रिक का मतलब क्या होता है? जियोसेंट्रिक। और जियोसेंट्रिक को अगर देखोगे, जियो का अर्थ होता है पृथ्वी। क्या होता है? पृथ्वी। और पृथ्वी की जब हम बात करेंगे तो पृथ्वी कहाँ पर है? कहाँ पर है? सेंटर में। जियोसेंट्रिक का मतलब है पृथ्वी कहाँ पर है? हमारी सेंटर में है। और जब सेंटर में पृथ्वी को रखकर किसने अवधारणा दी थी? टालमी ने। टालमी ने बोला कि जो पृथ्वी है वो कहाँ पर है? सेंटर में। और इसके चारों ओर क्या हैं? जितने ग्रह हैं, तारे हैं, वो सभी क्या कर रहे हैं? चक्कर लगा रहे हैं। लेकिन ये अवधारणा को, इस अवधारणा की मान्यता आज के समय में नहीं है, क्योंकि जब इसको खोजा गया, कॉपरनिकस ने, कॉपरनिकस ने एक अवधारणा दी हेलियोसेंट्रिक। और हेलियो का मतलब होता है, हेलियो का मतलब होता है सूर्य, सूर्य। तो इन्होंने कहा कि सूर्य केंद्र में है और सूर्य के आसपास ग्रह उपग्रह घूम रहे हैं। तो सेंटर में किसे माना है? सूर्य को। किसे माना है? सूर्य को सेंटर में माना है। किससे सेंटर में माना है? सूर्य को सेंटर में मानकर किसने? कॉपरनिकस ने। किसने? कॉपरनिकस ने। कॉपरनिकस, निकस, कोपरनिकस, कॉपरनिकस ने क्या कहा कि जो सूर्य है वो केंद्र में है, और जबकि टॉलमी ने कहा, क्या कहा था कि पृथ्वी केंद्र में है। किसने कहा था? टॉलमी ने। टॉलमी, ठीक है, टॉलमी ने क्या बोला था कि पृथ्वी कहां पर है? केंद्र में है। लेकिन आज हम सभी जानते हैं कि सूर्य केंद्र में है सौरमंडल के, और इसके चारों ओर सभी ग्रह क्या कर रहे हैं? चक्कर लगा रहे हैं, ठीक है। अब इसमें और भी बहुत सारी चीजें आई, ठीक है। और कॉपरनिकस को ही एक चीज और आप लिख सकते हैं कि आधुनिक खगोल शास्त्र, आधुनिक खगोल शास्त्र, आधुनिक खगोल शास्त्र, आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक, का जनक भी कहा जाता है। आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक भी कहा जाता है। इन्हें क्या बोला जाता है? आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक भी कहा जाता है। क्या बोला जाता है? आधुनिक खगोल शास्त्र का जनक भी कहा जाता है। ठीक है। और इसी बीच केपलर, कौन आ गए? केपलर। केपलर ने क्या किया कि जो ग्रह हैं ये सूर्य के आसपास हैं, ये तो बता दिया कॉपरनिकस ने, लेकिन केपलर ने ग्रहों की गति के नियम दिए। किसने दिए? ग्रहों की गति के नियम के नियम किसने दिए? केपलर ने दिए। किसने दिए? केपलर ने। केपलर ने क्या फाइंड आउट किया कि ग्रहों के गति के नियम जो प्रतिपादित किए थे वो किसने किए थे? केपलर ने किए थे। इतना आपको समझ में आया होगा। ठीक है, अब हम देखेंगे कि जो ग्रह हैं या फिर ब्रह्मांड है, इसका निर्माण कैसे होता है, इसका निर्माण कैसे होता है। अगर ब्रह्मांड के निर्माण की बात करें तो ब्रह्मांड के निर्माण के लिए चार अवधारणाएं दी गई हैं, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण अवधारणा जो है ब्रह्मांड के निर्माण की, ब्रह्मांड की उत्पत्ति की, उसे हम बोलते हैं बिग बैंग अवधारणा। अवधारणा अवधारणा, ठीक है, बिग बैंग अवधारणा। ये क्या है? बिग बैंग अवधारणा की अगर हम बात करें तो बिग बैंग, बैंग से आपको समझ में आया होगा कि एक विस्फोट हुआ, और विस्फोट किसमें हुआ? अगर आप देखोगे तेरह दशमलव सात, कितना? तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले की घटना है ये। कब की घटना है? अरब वर्ष पहले की घटना है। और तेरह दशमलव सात अरब वर्ष पहले ब्रह्मांड नहीं था, और जब ब्रह्मांड नहीं था तो क्या था? एक छोटा सा एक गोलाकार एक बिंदु था जिसका घनत्व बहुत अधिक था, जिसका आयतन बहुत कम था, लेकिन घनत्व बहुत अधिक, ताप बहुत अधिक था, घनत्व भी बहुत अधिक था। तो इस तार, इस छोटे से बिंदु, छोटे से तत्व में क्या हो गया? विस्फोट हो गया। क्या हो गया? विस्फोट हो गया। और जब इसमें विस्फोट हुआ, विस्फोट के बाद इसमें जब विस्फोट हुआ तो विस्फोट के बाद यहाँ पर क्या हुआ? बहुत सारी गैस, क्या उत्पन्न हुआ? गैस, गैस के बादल छा गए, गैस के बादल छा गए।
गैस के बादल छा गए, ठीक है, गैस के क्या हो गए? बादल। और क्या हुआ? बहुत सारे पिंड विखंडित हो गए, पिंड, ठीक है। और क्या हुआ? स्पेस, स्थान की, क्योंकि पहले एक पिंड था और जब ये विखंडित हुआ तो स्थान का भी निर्माण आया, निर्माण हुआ। किसका निर्माण हुआ? स्थान का निर्माण हुआ। और क्या हुआ? समय। क्या हो गया? समय। किसकी, किसकी स्थापना हुई? क्या चीज हमें मिली? पिंड मिला, गैसें मिली, और हमें क्या मिला? स्थान मिला और समय। ये सारी चीज़ों की गणना प्रारंभ हो गई। तो इन सारी चीज़ों की गणना जो प्रारंभ होती है वो कहाँ से होती है, आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ठीक है, ठीक है। अब आगे देखेंगे, अगर हम बोलें कि big bang theory, big bang theory को प्रतिपादित किसने किया था, किसने बिग बैंग थ्योरी के बारे में बोला था, तो बिग बैंग थ्योरी को प्रतिपादन जो किया था वो लेमेत्रे ने किया था। किसने किया था? लेमेत्रे। किसने किया था? लेमेत्रे। किसने किया था? लेमेत्रे ने किया था। लेकिन, लेकिन इसका, इसकी जो व्याख्या की थी, इसकी जो व्याख्या की थी वो किसने की थी? रॉबर्ट, रॉबर्ट वेगनर। इसकी व्याख्या जो की थी, व्याख्या जो की थी वो रॉबर्ट, रॉबर्ट वैगनर। किसने की थी? रॉबर्ट वैगनर। रॉबर्ट वैगनर ने बिग बैंग अवधारणा की क्या की थी? व्याख्या की थी। बिग बैंग अवधारणा की व्याख्या किसने की थी? रॉबर्ट वैगनर ने की थी। और कब की थी? तो उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सड़सठ। कब की थी? उन्नीस सौ सड़सठ ईस्वी में रॉबर्ट वैगनर ने, रॉबर्ट वैगनर ने उन्नीस सौ सड़सठ में, उन्नीस सौ सड़सठ में रॉबर्ट वैगनर ने उन्नीस सौ सड़सठ में रॉबर्ट वैगनर ने, ने क्या की थी, क्या किया था? बिग बैंग थ्योरी की व्याख्या की थी, ठीक है। अब बिग बैंग थ्योरी बोलती है कि जब इन्होंने व्याख्या की तो इन्होंने ये भी बताया कि जो आज भी है, जो ब्रह्मांड है, इसका विस्तार आज भी हो रहा है, आज भी हो रहा है, और इसको सिद्ध जो किया है, इसका समर्थन जो किया है वो डॉपलर ने किया है। किसने किया है? डॉपलर ने इसका समर्थन किया है। डॉपलर ने क्या किया है? इसका समर्थन किया है कि आज भी, आज भी क्या है, ब्रह्मांड का विस्तार हो रहा है। ब्रह्मांड आज भी जो पिंड हैं उनके बीच की दूरी आज भी बढ़ रही है, आज भी उनके बीच की दूरी बढ़ रही है। जब आकाश गंगा को देखा गया, आकाश गंगा में जो तारे हैं, जो बहुत सारे पिंड हैं वो एक दूसरे से दूर हटते हुए दिखाई दे रहे हैं, जो बढ़ रहे हैं। ठीक है, इतना आपको समझ में आया होगा। ठीक है, अगर हम बात करें तो इसी ब्रह्मांड में, अगर ब्रह्मांड में बात करेंगे तो बहुत सारी आकाशगंगाएं हैं। क्या हैं? बहुत सारी आकाशगंगाएं हैं, आकाशगंगाएं हैं। और आकाशगंगा को ही क्या बोलते हैं? आकाशगंगा को ही क्या बोलते हैं? इतनी सारी आकाशगंगाएं हैं और इनको ही निहारिका भी बोला जाता है। क्या बोला जाता है? निहारिका भी बोला जाता है। ठीक है, अगर हम आकाशगंगा की बात करें तो आकाशगंगा हमारे ब्रह्मांड में अरबों आकाशगंगाएं हैं और इन आकाशगंगाओं में असंख्य तारे होते हैं। इन आकाशगंगाओं में असंख्य तारे होते हैं और इनका निर्माण कैसे होता है? अगर हम इनकी निर्माण की बात करेंगे तो जैसे बिग बैंग थ्योरी में बताया गया कि जब विस्फोट हुआ तो यहाँ पर गैस के बादल छा गए और यही बादल क्या हुए, ये पिंड, धूल के कण और बहुत सारे पिंड मिलकर जब ये गैस के बादल धीरे धीरे इकट्ठा होने लगे, संकुचित होने लगे, तो इनमें क्या हुआ, इनमें इलेक्ट्रॉनिक विक्षेपण हुआ और इसके बाद क्या हुआ, इनमें जो हाइड्रोजन था वो हीलियम में परिवर्तित होने लगा। किस में परिवर्तित होने लगा? हीलियम में परिवर्तित होने लगा। और जब हाइड्रोजन हीलियम में परिवर्तित होने लगा तो इसमें चुंबकत्व बढ़ा। जो बड़े कण थे उन्होंने अपनी ओर छोटे कणों को आकर्षित किया और गुरुत्वाकर्षण के कारण जो बादल थे वो भी उन्हीं के आसपास आने लगे। और यहाँ पर क्या होने लगा, फिर जो ही हाइड्रोजन था वो हीलियम में परिवर्तित होने लगा और अनेक तारों का निर्माण होने लगा। और यही तारों के झुंड को, यही तारों के झुंड जो एक क्या बनाते हैं, गैलेक्सी बनाते हैं, आकाशगंगा बनाते हैं। ठीक है, क्या बनाते हैं? आकाशगंगा बनाते हैं। इतना आपको समझ में आया होगा कि आकाशगंगा का निर्माण कैसे होता है, आकाशगंगा का निर्माण कैसे हुआ। जो विस्फोट के समय पर बादल हुए थे, गैसीय बादल थे, उन्हीं से आकाशगंगा का निर्माण हुआ था। ठीक है, अगर हम अपनी आकाशगंगा कि हम भी किसी आकाशगंगा का क्या हिस्सा है, तो हाँ, एक आकाशगंगा है जिसे हम बोलते हैं मिल्की वे या मंदाकिनी या फिर दुग्ध मेखला या ऐरावत पथ। क्या क्या नाम है हमारी आकाशगंगा के? अगर हम बात करेंगे तो क्या बोलते हैं इसे? मंदाकिनी, मंदाकिनी। और इसे क्या और बोलते हैं? दुग्ध मेखला। क्या बोलते हैं? दुग्ध मेखला या मिल्की वे, या इसी को क्या बोलते हैं? ऐरावत पथ, ऐरावत पथ, ऐरावत पथ। आप लोगों ने सुना भी होगा, जो आकाश में एक रास्ता सा दिखाई देता है, तारों का एक भद्दा सा रास्ता दिखाई देता है गर्मी के मौसम में, वो क्या होता है? ऐरावत पथ। वही हमारी मंदाकिनी है, मिल्की वे है, और इसका ही हिस्सा है एक सूर्य। सूर्य इसी का तारा है, मिल्की वे का तारा है। सूर्य भी एक तारा है जो किसका हिस्सा है? मंदाकिनी का हिस्सा है। और मंदाकिनी की अगर बात करें तो मंदाकिनी का आकार जो है वो सर्पिलाकार है। कैसा आकार है? सर्पिलाकार है, जिसमें तीन भुजाएं हैं। कितनी भुजाएं हैं? तीन भुजाएं हैं। और तीन भुजाएं हैं जो जिसके केंद्र में, जिसके केंद्र में एक ब्लैक होल है। क्या है? ब्लैक होल है। और अगर सूर्य की बात की जाए तो सूर्य मंदाकिनी की मध्य वाली भुजा में, दूसरी भुजा में स्थित है। सूर्य मंदाकिनी की दूसरी वाली भुजा में या मध्य भुजा में स्थित है। और सूर्य एक युवा तारा है, युवा तारा है जिसके, जिसका निर्माण सौर मंडल का अगर निर्माण की बात करेंगे तो चार दशमलव चार दशमलव सात अरब वर्ष पहले सौर मंडल का निर्माण हुआ था। और सौर मंडल के निर्माण की भी कुछ व्याख्याएं दी गईं, एक तारक व्याख्या या दो तारक व्याख्या। इन व्याख्याओं के अनुसार हम सौर मंडल के, सौर मंडल के निर्माण की बात करेंगे। सौर मंडल के निर्माण की बात की अगर हम करेंगे तो उसके लिए दो व्याख्याएं दी गई हैं, एक तारक व्याख्या और दो तारक व्याख्या। इनके आधार पर हम क्या करेंगे, सौर मंडल के बारे में बात करेंगे। ठीक है, ये चार दशमलव सात से लेकर चार दशमलव पाँच अरब वर्ष का इसका समय दिखाया जाता है। अरब वर्ष कितना है? अरब वर्ष कितना है? अरब वर्ष। ठीक है, अरब वर्ष चार दशमलव पाँच अरब वर्ष। ठीक है, इतना आया समझ में। ठीक है, आगे अगर हम देखेंगे कि अगर मिल्की वे इस प्रकार की है तो इसमें जो असंख्य तारे हैं, इन तारों में अगर आप देखोगे तो ये जो बाहरी भुजा होती है इसकी, जो बाहरी भुजा है इसकी, इस पर क्या है, इसके जो तारे हैं ये प्रौढ़ तारे हैं जो अभी अभी जिनका जन्म हुआ है। ये तारे कैसे हैं? जिनका जन्म अभी अभी हुआ है। और जो मध्य वाली भुजा है इस पर कौन सा तारा है? सूर्य है, जो अपनी युवा अवस्था में पहुंच चुका है। सूर्य किस अवस्था में है? युवा अवस्था में है। अगर यहाँ पर देखा जाए, यहाँ पर जो तारे होते हैं वो बहुत संघनित होते हैं और ये अंतिम रूप में अपने पहुँच जाते हैं, क्योंकि ये ब्लैक होल के भी नज़दीक होते हैं और इनका अंतिम चरण होता है और बहुत सघन अवस्था में होते हैं। किस अवस्था में होते हैं? सघन अवस्था में होते हैं। इतना समझ में आया आपको तारों का निर्माण कैसे होता है? इसको हम विस्तारित रूप भी बताएंगे, लेकिन जो हम एक फीडबैक आपको दे रहे हैं ब्रह्मांड का, वो समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और अगर कोई डाउट आपको बनता है, किसी कोई डाउट आपको आता है, तो उस डाउट को क्लियर भी कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में मुझे मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उसका आंसर दूंगा, मैं उसका आंसर दूंगा, ठीक है, ठीक है। इसके बारे में आप मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। अब अगर हम देखें, इसके आगे हम देखें कि अगर सूर्य एक तारा है और सूर्य का भी जन्म इसी तरीके से गैसों से हुआ है, क्या सूर्य के आसपास भी तारे हैं? तो हाँ, सूर्य के आसपास भी तारे हैं और सूर्य के नज़दीक एक और गैलेक्सी भी है जिसे हम एंड्रोमेडा कहते हैं। क्या नाम है उस गैलेक्सी का? एंड्रोमेडा। और अगर एंड्रोमेडा सबसे नज़दीकी गैलेक्सी है जो, जो किसके नज़दीक है, हमारी पृथ्वी या हम, या हम मंदाकिनी के नज़दीक की बात करें तो यही सबसे नज़दीक मंदाकिनी की भी गैलेक्सी है और सूर्य के नज़दीक भी और पृथ्वी के नज़दीक अगर भी बोला जाए तो यही गैलेक्सी किसके नज़दीक है? सूर्य, मंदाकिनी और पृथ्वी तीनों के नज़दीक है, ठीक है। और इसको बाईस लाख प्रकाश वर्ष, कितनी दूरी है? बाईस लाख प्रकाश वर्ष, प्रकाश वर्ष। सूर्य से इसकी दूरी जो है वो कितनी है? बाईस लाख प्रकाश वर्ष दूरी पर कौन है? एंड्रोमेडा गैलेक्सी। कौन है? एंड्रोमेडा गैलेक्सी है, ठीक है। एंड्रोमेडा, एंड्रोमेडा गैलेक्सी जो है वो सूर्य से कितनी दूरी पर है? बाईस लाख प्रकाश वर्ष दूरी पर है। और प्रकाश वर्ष जो मात्रक है ये भी आपको याद रखना है, ये दूरी का मात्रक है। किसका मात्रक है? दूरी का मात्रक है। और एक प्रकाश वर्ष बराबर क्या होता है? एक प्रकाश वर्ष बराबर क्या होता है? प्रकाश द्वारा, प्रकाश द्वारा एक वर्ष में, एक वर्ष में चली गई दूरी, चली गई दूरी, ठीक है, चली गई दूरी, ठीक है। इतना आपको समझ में आया? इतना समझ में आया? बोलो।
यहां तक कोई डाउट? और अगर हम देखें, अगर हम देखें, अगर हम देखें कि जो मंदाकिनी थी, मंदाकिनी को सबसे पहले किसने मंदाकिनी की बात की? मंदाकिनी जो हमारी गैलेक्सी है, मंदाकिनी को देखने वाले सबसे पहले व्यक्ति थे गैलीलियो। कौन थे? गैलीलियो। इन्होंने मंदाकिनी के बारे में सबसे पहले जो विचार बताया था कि एक मंदाकिनी है, और इन्होंने ही मंदाकिनी की जो आखिरी भुजा थी इसको देखा और इसके बारे में बताया, और सबसे पहले ये बोला कि एक मंदाकिनी भी है और जिसका सूर्य हिस्सा है, जिसका सूर्य क्या है, एक हिस्सा है। ठीक है, इतना आपको समझ में आ गया होगा, इसका इतना समझ में आ गया होगा। अब अगर हम देखेंगे तो हमें जो देखना है वो हम क्या देखेंगे कि तारों का निर्माण कैसे होता है, तारों का निर्माण और ग्रहों का निर्माण, निर्माण के बारे में जानेंगे। तारों के निर्माण, ठीक है, तारों के निर्माण और ग्रहों के निर्माण, ठीक है, निर्माण के बारे में जानेंगे। ठीक है, और इसको हम अपनी अगली क्लास में देखेंगे। ठीक है, किसमें देखेंगे? अगली क्लास में देखेंगे, क्योंकि ग्रहों के निर्माण और तारों के निर्माण में हमें बहुत सारे फैक्ट निका-, फैक्ट आपको बताने हैं। ठीक है, फिर क्लास ज़्यादा लंबी हो जाएगी, इसलिए इसको यहीं पर, और जो अभी तक आपने देखा है इसको समझने की कोशिश करें और इस पर अध्ययन करें, और इसके आगे की क्लास आपकी इसी पर आधारित होगी। और अगर आपको क्लास समझ में आ रही हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें क्लास को। धन्यवाद।